स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Study With Motivation में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक नई भर्ती के बारे में जो कि आई हुई है आपकी Rajasthan High Court Jodhpur में। तो सिस्टम असिस्टेंट की पोस्ट पे ये भर्ती आई हुई है और सभी राज्यों के अभ्यर्थियों के लिए सुनहरा अवसर है। तो सभी राज्य के अभ्यर्थी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं। बीई, बीटेक या फिर स्नातक डिग्री किसी भी विषय में प्लस पीजीडीसी और ए लेवल अगर आपका है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आयु क्या है, पाठ्यक्रम क्या है, आवेदन तिथि क्या है, परीक्षा कब तक हो सकती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। साथ ही साथ हम नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में भी बात करेंगे, कितनी पोस्ट के लिए वैकेंसी है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो राजस्थान हाई कोर्ट, राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर और 18 दिसंबर यहाँ पे आप डेट देख सकते हो। और ये जो आपकी वैकेंसी आई है हुई है वो सिस्टम असिस्टेंट की पोस्ट पे आई हुई है, जो कि आपकी सीधी भर्ती है। और यहाँ पर आपका जो सैलरी है वो यहाँ पे दिया गया, मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हो कि आपको जब सिलेक्शन हो जाएगा आपका तो दो वर्ष की अवधि तक आपको अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये फिक्स वेतन मिलेगा। उसके बाद आपका जब रेगुलर हो जाएंगे, परमानेंट हो जाएंगे, तो लेवल एट के अनुसार आपको छब्बीस हज़ार तीन सौ से तिरासी हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। उसके बाद हम अगर नंबर ऑफ़ वैकेंसी की बात करें तो two hundred thirty number of vacancy यहाँ पर आप देख सकते हो, जो कि आपकी अनरिजर्व कैटेगरी में अलग अलग यहाँ पे दिया हुआ है अनरिजर्व कैटेगरी में। उसके बाद टोटल जनरल की अगर बात करें तो 85 और उसके बाद यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए जो अगर बात करें तो 23 और टोटल एससी के लिए बात करें 36 और एसटी के लिए 27 और total OBC NCL के लिए 48 और टोटल एमबीसी एनसीएल के लिए 11। तो टोटल आपकी 230 पोस्ट पर ये वैकेंसी है और ये अलग अलग कैटेगरी में आप देख सकते हो। उसके बाद अगर हम शैक्षिक योग्यता की बात करते हैं कि क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि B B Tech B S C in computer science, ये फिर आपका equivalent degree from the recognise university established by law in India और graduate in any subject from the recognise university with post graduate diploma in computer application P G D C A और A level course from the department of electronics and accreditations of computer classes DOEACC से, और post polytechnic diploma in computer application और three years diploma in computer science and engineering, computer application, information technology are equivalent from the polytechnic institute recognized, recognized by the government. तो ये आपका जो न्यूनतम शैक्षिक योग्यता है वो यहाँ पर दी हुई है। अगर आप हैं इनमें से कुछ तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। उसके बाद अगर हम एज की बात कर लें कि आयु क्या ले रहा है तो 18 से 40 साल तक एज है आपकी, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जो अलग-अलग कैटेगरी है, रिजर्वेशन है, जिन अलग-अलग कैटेगरी में अगर एज में रिलैक्सेशन है तो वो आपका मान्य हो। उसके बाद अगर हम एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करें कि कितनी एग्जामिनेशन फ़ीस है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सामान्य वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग और जो क्रीमी लेयर है, अति पिछड़ा वर्ग, क्रीमी लेयर, अन्य राज्य के आवेदक जो दूसरे स्टेट के हैं उनके लिए रुपये सात सौ पचास है। और राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो बाकी छः सौ रुपये है। उसके बाद राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति आवेदन दिव्यांगजन के लिए चार सौ पचास रुपये है। तो अलग अलग सबकी कैटेगरी के अलग अलग फीस यहाँ पे आप देख सकते हो।
उसके बाद अगर हम पाठ्यक्रम की बात करें, परीक्षा स्कीम की बात करें, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सेक्शन ए में आपका रिटन टेस्ट होगा हंड्रेड मार्क्स का, और यहाँ पे नेम ऑफ पेपर यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हो। और लिखित परीक्षा की जो अवधि होगी वो आप ड्यूरेशन आपका टू आवर्स का होगा और हंड्रेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और वन मार्क्स का एक क्वेश्चन आपका होगा। उसके बाद यहाँ पे आपका जो पार्ट ए है, पार्ट बी यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे डिटेल में सिलेबस यहाँ पे पार्ट ए और पार्ट बी का दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद सेक्शन बी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टाइप राइटिंग टेस्ट होगा जो कि कंप्यूटर पे होगा और ये आपका एट्टी मार्क्स का होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो फॉन्ट क्या है आपकी हिंदी में, Kruti Dev zero zero one zero zero ten ले रहा है कुर्ती में, और इंग्लिश में आपका पता ही है कि कैलिब्री। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सेक्शन सी आपका जो होगा वो आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा जो कि ट्वेंटी मार्क्स का होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि ये आवेदन आप कब से कब तक कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन की जो समय सीमा है वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि चार जनवरी 2024 को दोपहर एक बजे से दिनांक तीन फरवरी 2024 को शाम पाँच बजे तक आवेदन किया जा सकता है। उसके बाद ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की समय सीमा क्या है, तो चार जनवरी से आप यहाँ पे चार फरवरी 2024 तक पाँच बजे तक भी ऑनलाइन आवेदन फॉर्म जो है, शुल्क जो है वो आप जमा कर सकते हो। तो चार जनवरी से आपका जो ऑनलाइन आवेदन है चार जनवरी 2024 से वो ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा। उसके बाद अगर हम परीक्षा के स्थान व माह दिनांक की बात करें तो राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा परीक्षा जोधपुर एवं जयपुर में आयोजित की जाएगी। जोधपुर और जयपुर में आयोजित की जाएगी। अगर अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ती है तो दूसरे संभागों जिलों में भी आयोजित की जा सकती है। परीक्षा के माह व दिनांक के संबंध में सूचना आपकी अलग से बताई जाएगी, लेकिन उम्मीद यही है कि आपकी फरवरी लास्ट तक या फिर मार्च के स्टार्टिंग में आपका जो एग्ज़ाम है वो हो सकता है। उसके बाद जब आपका जब डेट आपकी फिक्स हो जाएगी उसके बाद आपके एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। तो ये राजस्थान हाई कोर्ट में जो भर्ती आई है सिस्टम असिस्टेंट की, तो अगर आप एलिजिबल हैं तो इस फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करिएगा। तो ये कुछ जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।